हाँ, <clears throat> Mauka Mauka हाँ, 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 ये बढ़िया। भाई प्रेशर तो है। हाँ।
नमस्कार, मैं हूँ नित्यानंद पाठक और आप देख रहे हैं नवभारत टाइम्स ऑनलाइन। शुरुआत में ही आपने देख लिया होगा, किसी अ, परिचय परिभाषा के मोहताज नहीं है विशाल भाई, Vishal Malhotra, the Mauka Mauka man. जब भी भारत और पाकिस्तान के बीच मैच होता है, चाहे वो वनडे हो, चाहे वो टी ट्वेंटी विश्व कप का हो या फिर एशिया कप का हो, ये जो एक शब्द है, एक स्लोगन है, मौका मौका, और यकीन मानिए इससे बेहतर मौका पाकिस्तान के पास नहीं था।
<laughs>
भारतीय टीम ने सिर्फ 119 रन बनाए थे, इसके बावजूद बाबर सेना ध्वस्त हो गई।
एक्चुअली।
तो विशाल भाई, सबसे पहले मैं आपका स्वागत करूँगा और साथ में शुरुआत में थोड़ा सा वही मौका की बात करते हैं कि 119 रन बनाया था भारत ने, और क्या कहेंगे?
जी सर। तो अ, पहले तो ये कहते हैं sir, thank you for having me, धन्यवाद मुझे बुलाने के लिए। साथ में हम कुछ आज गुफ्तगू करते हैं ज़रा अच्छी-अच्छी। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है यार, इंडिया पाकिस्तान अभी जब 9 को हमने देखा है, तो मैं तो एक इवेंट पे गया हुआ था, आई वाज़ इनवाइटेड, एक कोलैब था मेरा, तो हम गए हुए थे उधर और देखते-देखते जब फर्स्ट इनिंग का खत्म हुआ तब मैं वापस निकल चुका था और करते हुए ही अच्छा तो लगता है कोई गिफ्ट लाया, सॉरी हाँ। तो फिर फिर उसके बाद इनको भी मौका चाहिए, ये भी मेरे डिजिटल नए कैंपेन में मौका में साथ में एक्टर रहे हैं अभी। अरे मैडम चुप।
अच्छा।
हाँ, तो अपना लेकिन हाँ, इस बार भी वो जो टेंशन या वो जो धड़कन वाला मामला था, वो धड़कन वाला मामला था वो बड़ा ज्यादा था, क्योंकि क्या होता है, हाँ, चलो हाँ सॉरी, क्योंकि अ, स्कोर ज्यादा नहीं था, इट वाज जस्ट व्हाट 119 रन, वो भी घिस पिट के लड़ते झगड़ते आए, जबकि हमको पता था कि वो जो पिच है वो बॉलर पिच है, एक्चुअली बॉलर को फेवरेबल है, बैट्समैन को नहीं।
हम्म। हम्म।
लेकिन हाँ, उसी जगह पे यार 119 रन और हमारे सारे बैटिंग ऑर्डर जो टॉप ऑर्डर है, सारे बैट्समैन है, सब ढप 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 बाय बाय, तो वो थोड़ा ना कर देता है। इसीलिए मेरा वो है कि जो इस बार कैंपेन है साथ में बनाया है पैरेलली, प्रेशर तो है कहीं सच में प्रेशर ना आ जाए यार, क्योंकि मैंने एक्सपीरियंस किया है अ, सर अ, 2015 से जब भी ये चीज होती है, देखो इंडिया पाकिस्तान मैच के हम सब फैन हैं, आप भी हो मैं भी हूँ, और हम बचपन से हैं और वो माहौल ही वैसा है, वो मतलब रिलीजन की तरह एक हम सच में मतलब एक सच में हम एक रिलीजियसली उसको फॉलो करते हैं, देखते हैं, वैसी चीज आ जाती है, तो, तो एक प्रेशर अपने आप क्रिएट हो जाता है।
<laughs> हम्म।
लेकिन हाँ, मुझे पर्सनली ना बहुत ज्यादा प्रेशर हो जाता है जब ये चीज चल रही होती है, क्योंकि उसमें बहुत सारी चीजें जुड़ी होती है, मैं इस कैरेक्टर के साथ या उसके साथ या वैसे भी सब साथ में लगा होता हूँ।
हम्म।
लेकिन वही होता है कि भाई इंडिया जीते, ताकि ये लगा रहे बेचारा अपनी जर्नी में और ये परेशान होता रहे कि अरे जीत नहीं आ रही, जीत नहीं आ रही, और इंडिया जीतती रहे।
बट हाँ, स्ट्रेस ये था और फिर उसके बाद जो रिकवरी हुई मेरे ख्याल से आई गेस अराउंड मैं घर पहुँचा, गाड़ी चला रहा था, बारिश तेज़ थी, कुछ सवा बारह, साढ़े बारह रात को जब लास्ट के 4-5 ओवर में डब, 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 डब बीच-बीच में मैं देख रहा था गाड़ी चलाते-चलाते <coughs> सॉरी तो उस वक़्त उस वक़्त मतलब था कि ओह!
हाँ। मोहम्मद रिज़वान आउट हुए उस हुँ।
ओके हाँ, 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 सही है सही है, अरे ठीक है अरे ठीक है। फिर वो जो लेकिन एक विनिंग कॉन्फिडेंस वापस आया टीम का उफ़! <clears throat> जबकि था, इस बार था अंदर से एक आता है ना कि हर बार ही आता है वैसे तो, पर इस बार भी था पर जो स्कोर था उसने फिर भी कहीं न कहीं थोड़ा-सा हिला दिया था कि भई कर पाएँगे कि नहीं? क्योंकि स्कोर इज़ वेरी लेस 119 रन।
हुँ।
पर वही कंपैरेटिवली अगर हम देखें उस पिच पे मेरे ख्याल से मैक्सिमम कुछ 130 138, 137 ही बने, ये हुआ। फिर उनके बाद साउथ अफ्रीका, बांग्लादेश अभी हुआ अपना कल, अभी हुआ तो उनका भी वही 113 का स्कोर है, वो पिच गड़बड़ है।
हुँ। 113।
<laughs> पिच गड़बड़ है।
ख़ैर ये ये तो शुरुआत चूँकि ब- ज़ाहिर-सी बात है भारत पाकिस्तान से होनी ही थी, ये एक करेक्शन है, एक मौका है जो चूक गया
<chuckles> करेक्शन है, स्टॉक है, स्टॉक शेयर करेक्शन।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
<chuckles> अच्छा।
लेकिन लेकिन यहाँ पर विशाल भाई ये मौका-मौका की कहानी शुरुआत कहाँ से होती है? अ, बैकग्राउंडर क्या है? आइडिया किस कि कौन लेकर आया और किस तरह से आप जुड़े?
तो सर मैं <clears throat> दिल्ली से हूँ वैसे और आपके पास ही जहाँ पे आपका स्टूडियो है अभी नोएडा उसी के आस-पास वाले एरिया है मेरे भी। तो मैं एमिटी से ही इंजीनियरिंग किया हुआ हूँ, आईटी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग और उसके बाद
बिल्कुल। 2 ढाई किलोमीटर है।
उसके बाद I worked in Accenture Bangalore में एक्सेंचर में जॉब करता था मैं। 1 साल मैंने किया जॉब फिर उसके बाद मैं ऐज़ एन एक्टर इधर मुंबई आ गया। देखने, करने, चीज़ें शुरुआत करने, एक बिल्कुल फ़ील्ड नया अपनाने और मैं आया था कुछ 2012 के एंडिंग के मतलब second half of the year 2012।
हुँ।
फिर करते-करते 13 गया, 2014 गया, 15 as a normal actor, as a normal जैसे हम ऑडिशन करते हैं, वैसे ही एक ऑडिशन आया मुझे इंडिया क्रिकेट के लिए जैसे आता है। तो वी डिड दैट हुआ प्रॉपर जैसे होता है फ़ील पूरा ऑडिशन जब हम फ़िल्मों में आज तक सच में वो देखते आए हैं माहौल, लाइन है, ये है और आप परफ़ॉर्म कर रहे हो, सामने से 4 बंदे देख रहे हैं जो कमरे में 5-6 बैठे हैं, बाहर अलग वेट कर रहे हैं, वैसा ही माहौल रहता है।
हुँ।
और रात का टाइम था क्योंकि काफ़ी लेट हो गया था और 9-10 बजे की बात है ये रात के मतलब ऑडिशन में, जैसे दिन से शुरू होते हैं तो रात इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि 9, 8-9 बजे वाइंडिंग अप टाइम होते ही हैं, बट इतने ज़्यादा लोग थे, आई स्टिल रिमेंबर एक कोऑर्डिनेटर के थ्रू कास्टिंग हो रही थी एंड वी वर देयर मैं भी था, करा शूट-वूट मतलब ये ऑडिशन वगैरह करा और उसके बाद ही हो गया था फाइनल।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
और शायद इसलिए क्योंकि कहीं न कहीं वो कैरेक्टर को ना वो जो रिएक्शन देता है या ये जो भी कैरेक्टर जैसे बोलता है या जो इसका स्वाभाविकता जो दिखाते हैं हम, वो मैंने खुद ना बड़ा ऑब्जर्व कर कर के लाया हूँ। लाया लाना भी नहीं पड़ा क्योंकि मेरे ओके तो मेरे रूट जो हैं वो अमृतसर से हैं।
और वो भी कब जब पाकिस्तान, पंजाब, इंडिया पूरा एक पार्ट था, वो वाला अमृतसर।
हुँ, हुँ। हाँ, हाँ।
तो जैसे मेरे नाना जी रहे हैं या कुछ है, वही ऐसी जैसे मूँछ है, अब ये तो चलो हम छोटी करी, जैसे उस वक़्त बड़ी मूँछ भी थी, व्हाइट कर देते हैं जब उसको हम थोड़ा एज्ड जब कर देते हैं। तो उसमें मैंने उनको देखा है, वो वैसे ही जब होता है ना कुछ परेशानी तो <chuckles> मतलब आधी चीज़ उधर, वो वैसे हस्की आवाज़, ये चीज़ें, वो जनरली वैसे ही पकड़ी थी स्टार्टिंग।
हुँ।
तो ऐसे करते-करते शुरुआत हुई थी और वो शायद इसलिए क्लियर हो गया जो पूरा 5 टाइमलाइन का एक ऐड दिया हमने 20 साल की जर्नी वाला, कॉलेज से लेके मिड एज तक का वो इंसान प्ले कर रहा है रोल।
हुँ।
तो वो और वो बड़ा एफर्टलेसली होता गया। और इवन आज भी वही कोशिश है और शायद कोशिश कामयाब होती भी अच्छी है कि वैसा आता भी रहता है और वो जो उसका रिएक्शन है, कुछ है और अलग-अलग चीज़ों में ऐसा।
हुँ।
तो ये कैंपेन बना था 2015 में स्टार Sports के साथ। उन लोगों की क्रिएटिव टीम थी, सब थे, विकास दुबे जी राइटर हैं और सब ऐसे करते-करते क्रिएटिवली सब करा और अ, मार्केटिंग वगैरह के थे रोहित जी, मतलब से जूजू वगैरह, मतलब कुछ लोग थे जो अब नहीं है उस टीम के पार्ट।
हुँ।
फिर आगे लेकिन ये चीज़ चलती रही 2016 में फिर मेरे को लिया तो एज़ अ ब्रांड एम्बेसडर वगैरह हमने किया, एंडोर्समेंट्स की तरह हो गया एक तरह से, क्योंकि 15 में हर एक ऐड के बाद दूसरा होना था।
हुँ, हुँ।
तो एज़ अ प्रोडक्शन हाउस ही जैसे एक एक्टर करता है उसके साथ कॉल आ रहा है, लेकिन 2-3 बात के बाद डायरेक्ट स्टार से अपना चैनल से ही मतलब बात होने लग गई थी उनकी टीम से, क्योंकि आई गॉट टू नो, पता चल गया था कि अब कुछ कर रहे हैं बड़ा।
हुँ।
और फर्स्ट ऐड के बाद ही एक्चुअली वो क्लिक हो गया था।
हुँ, हुँ।
आइडिया लग जाता है क्योंकि उस वक्त नेक्स्ट डे अखबारों में आना और मीम का चलन जो था वो तब नया-नया था।
हुँ, काफ़ी बार।
2016 से तो मतलब डिजिटल गए हैं सारे।
हुँ, हुँ।
आई रिमेंबर क्योंकि वूट आया था 2016 में और 2016 के वूट का पहला प्रोजेक्ट जो था बैडमैन, गुलशन ग्रोवर जी, मैं उनका बेटा बना था और तब हम लोगों ने शुरू करा था।
हुँ। हुँ।
वो मौका के बाद ही पहला ओटीटी का काम कह सकते हैं करा था। उससे पहले डिजिटल वाला इतना नहीं था मामला, इंस्टा, ट्विटर ये सब चल रहा था, उतना चलन वाला नहीं था काम, जो मुझे याद है।
नहीं था।
और फिर करते-करते ये चीज़ ये चीज़ चलती गई और हर ऐड के बाद दूसरा ऐड, मतलब इस फैन को इतना, इसका इतना क्रेज़ हो गया था, जो आज भी है।
लोग एडिक्ट एडिक्ट नहीं हुए थे। हुँ।
और ओएलएक्स पे बेच दे, ऐसे-ऐसे मीम बनने शुरू हो गए थे, जो बहुत बढ़िया वाले थे। फिर करते-करते हम आगे चले हर टीम के साथ, मतलब ये बस इतना इसने ठान ली कि फिर वेस्ट इंडीज का बना, साउथ अफ्रीका बना, ऑस्ट्रेलियन बना, सारी टीम का बना ये, कि भाई मेरे को बस पटाखे फोड़ने हैं, मेरे को जीत चाहिए किसी भी हो।
हुँ, हुँ। हुँ।
तो हो जा क्या जाता है वो लास्ट में इसको इधर भी लाते हैं कि इंडिया आ गया, सड़कों पे घूम रहा है पटाखे लेकर, पुलिस वाला रोक रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, और वो सब स्क्रिप्टेड नहीं था, असली था। क्योंकि वो जब कैमरे लगाए जाते थे, इट वाज़ अ शूट पूरा, मेरे को भी नहीं, मुझे भी नहीं बताते थे कहाँ है।
हुँ, हुँ।
तो मैं जब खड़ा हूँ अपने गेटअप में और ये लगा के सब कुछ, तो होता है, लोगों ने देखा भी है, पुलिस कॉप का आना, साथ में पूछना है, चलो चलो खाली करो, क्या है ये, क्योंकि ही डिडंट नो, उनको नहीं पता था क्या है, वो कंफ्यूजन होता है। और उस वक्त फिर हम चैनल में घुस जाते हैं और वो इंडिया की जर्सी पहन लेता है जब, कि अब इंडिया एक काम करो मैं इंडियन हूँ, तुम जीतो, इंडिया ही जीता और मैं पटाखे फोड़ लूँ। तो ऐसे करके जर्नी पूरी दिखाई थी उस साल।
हुँ।
और लेकिन हाँ, एक चीज़ थी कि उस वक़्त और उसके काफ़ी टाइम तक अब जाके थोड़ी अवेयरनेस फैल गई है, सबको पता है, इतने प्रोजेक्ट कर लिए, इतने सीरियल्स कर लिए, टीवी हो गया, मूवी हो गया, ओटीटी भी, एड्स काफ़ी, तो लोगों को पता है कि चलो Vishal Malhotra is an actor. उस वक़्त लेकिन ज़्यादातर ये था, वो यही समझते थे कि पाकिस्तानी ही है असली, जो हमारे देश में आया है और ऐसे-ऐसे आते थे।
<laughs>
लेकिन हाँ, कभी कोई हेटरेड या कभी कोई उल्टी-सीधी बात या ऐसा कभी कुछ कभी कमेंट कभी आया ही नहीं किसी वीडियो पर। हमेशा बड़ा पॉज़िटिवली और बड़ा स्पोर्टिंगली लोगों ने लिया है उसको, जो आज भी इवन आते हैं मेरे उस पे और इसी के साथ इस साल मैंने अभी इस बार डिजिटल कैंपेन एक नया बनाया, प्रेशर तो है, उस पे भी जो मेरे आए कुछ 2 दिन में ही कुछ सवा लाख से ज़्यादा व्यूज़ पे भी हो गया वो particularly and it went good, it went viral चल रहा है।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
तो करते-करते सबके जो कमेंट्स आते हैं मतलब they are happy, they are good. बड़े इस बॉर्डर से और उस बॉर्डर, दोनों बॉर्डरों से एक ही चीज़ है कि ये जो कैरेक्टर है, ये बड़ा प्यारा, लवेबल और बढ़िया मतलब है, एंटरटेन करता है, मेन ना एंटरटेनिंग है।
हुँ।
कुछ चीज़ होती है जो ज़बरदस्ती उँगली की जाए, कुछ होती है जो ज़बरदस्ती प्रेशर क्रिएट किया जाए, वैसी चीज़ें नहीं है, इट्स अ वेरी एफर्टलेसली और बड़ा एंटरटेनिंग सोर्स है।
हुँ, हुँ, हुँ।
आपको भी खुशी होती है, मतलब जब देखते हो ना, मैं खुद एज़ एन ऑडियंस उसको देखता हूँ कि जब मैं देखता हूँ, अरे यार अब ये क्या है, अरे अरे अब ये कुड़-कुड़ करेगा, अरे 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 परेशान होगा, अब ये क्या करेगा, टीवी पे पहुँच गया, टीवी खरीदने पहुँच गया, बाय वन ब्रेक वन, ऐसे करते फिर अलग-अलग कैंपेन चलते।
हुँ, हुँ।
तो हाँ, तो जर्नी इसकी बड़ी अच्छी सी रही है, क्योंकि कैरेक्टर बड़ा स्वाभाविक सा अपने आप निकल के आता ही है हर बार, और मैं इसको बड़ा भाई अपने पास दिल से रखता
हुँ, हुँ। अच्छा, Mauka Mauka man और Vishal Malhotra, एक तरफ जो है अ, पाकिस्तानी फैन बना है और दूसरी तरफ <laughs> ये सोच रहा है कि इस बार हार ना जाए यार, 119 रन ही मारे हैं।
हूँ। जी। हाँ। <chuckles> हाँ।
तो दोनों में कितना अंतर है और क्या
मैं कह तो रहा हूँ, बड़ा बहुत ज़्यादा प्रेशर जब जो आप बात कर रहे हो मेरे को स्कोर से बहुत प्रेशर आ जाता है। क्योंकि एक मेरा पर्सनल अपना लालच वाला रीज़न कि भई ये ना हो क्योंकि मेरे को और चीज़ें देनी है, और नए-नए आइडिया देने हैं और कुछ आना है। जस्ट फॉर एंटरटेनिंग सोर्स जैसे इस बार भी हमने बहुत सारे कुछ-कुछ अपना रील छोटी-छोटी बनाई जैसे, वो बीपी चढ़ गया उसका, 400 पार दिखा दिया तो कह दिया उसका भी आ गया कि अरे!
हुँ।
वो इस बार मैं मतलब लटक गया हूँ कि ऑलमोस्ट खत्म हो गया ये, पर बीपी इतना दिखा दिया तो उसको ये टेंशन है कि 400 का भी बीपी होता है, लेकिन वही कि अरे लगता है इस बार इतने रन बनाएगा शायद।
हाँ।
<chuckles> तो बहुत अच्छे-अच्छे आइडिया निकल के आते हैं, तो I want to give that क्योंकि दिखाना है, वो एंटरटेनमेंट मतलब देना है।
<laughs> हुँ, हुँ।
सामने देखो, आप भी देखो जब तो ये एक चीज़ रखती है क्योंकि इसके अंदर बहुत कुछ है अभी और देने को। लेकिन हाँ, जब आपने कहा कि ये चीज़ दोनों में क्या फ़र्क आ जाता है एज़ अ पाकिस्तानी फैन या ये म- कैरेक्टर और ये एज़ अ इंडियन फैन जो मैं असली में हूँ फिर, उसमें क्या होता है <clears throat> मैं पर्सनली यही कहता हूँ ये इसको जो 2015 से देखा गया है कि भई ये कुड़-कुड़ करता रहेगा, परेशान होता रहेगा और इंडिया जीतती रहेगी, राइट?
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
ये मेरा एक लालच है और यही चलता जाए, चलता जाए, चलता जाए।
<laughs>
इससे क्या होता है मेरे भी एक चीज़ चलती है, मेरी भी जर्नी चलती रहती है और आई वांट टू गिव जो मैंने कहा कि और नए आइडिया देने हैं।
हाँ।
दूसरा आता है कि स्ट्रेस और प्रेशर ना सही में सिर्फ अकेले मेरे की बात नहीं है। मेरी बात, विशाल की बात, मल्होत्रा की बात, नित्यानंद की बात, पाठक की बात, उसकी बात, मौका की बात, हर जगह पे यही है। जब इंडिया पाकिस्तान मैच होता है, तो सर कभी ना कभी पूरे मैच के दौरान, चाहे वो फैन ना भी हो क्रिकेट का इतना बड़ा, फिर भी इंडिया पाकिस्तान।
हुँ। हुँ।
चाहे वो छोटा फैन हो, बड़ा फैन हो, क्रिकेट का शौकीन हो या ना हो, फिर भी एक पहर पूरे मैच में ऐसा ज़रूर आता है, चाहे वो स्टार्टिंग में आए, मिड में आए, लास्ट में आए, कभी भी आए।
हुँ।
जब आप बैठते हो ना और ये, ओह! ये अभी जीतेगा, नहीं, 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 हाँ देखना। जब आप लिटरली जब आप स्टक हो जाते हो।
हुँ। हाँ।
जब आप जब आप लिटरली स्टक हो जाते हो। 1 सेकंड दीजिएगा, सॉरी।
<laughs>
बस। सर दोनों बॉर्डर से बहुत गिफ्ट आते हैं ना हमें। तो इसलिए स्टक हो जाता है जब कि अ, अपना कि भई वो जीतेगा।
<laughs> हुँ। हुँ।
लेकिन अ, ये एक ना सच बताऊँ तो एक धर्म की तरह, रिलिजन की तरह लोग जो हैं ये वो, ये एक अकेला मैंने मैच देखा है, जब लिटरली वो कुछ भी चीज़ बीच में लाए, चाहे कल्चर लाए, चाहे रिलिजन लाए, लेकिन मतलब वो झगड़ा वैसा नहीं होता, ये हमेशा एक बड़ा एंटरटेनिंग सोर्स ही रहता है। और वो चीज़ एक पॉज़िटिवली ली जाती है और आज से नहीं, कब से ली जा रही है। इसलिए इंडिया पाकिस्तान मैच एक बहुत बड़ी मतलब चीज़ की तरह है, जो है, सही में है।
हुँ।
इट्स नॉट कि बस हो गया, हो गया, हो गया। वो वर्ल्ड कप एक तरफ, आप फाइनल देख लो, सेमीफाइनल देख लो, इंडिया पाकिस्तान वो क्वालिफायर मैच ही हो भैया वो फाइनल जैसा ही बड़ा है। सिंपल हिसाब।
हुँ, हुँ, हुँ। अच्छा एक ये 2015 में आया था, 2015 का वनडे वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया की मेज़बानी में खेला गया था। ऑस्ट्रेलिया और न्यूज़ीलैंड के बीच फाइनल हुआ था। 2016 जिसकी आपने चर्चा की वो अ, भारत में खेला गया था टी20 वर्ल्ड कप जिसमें वेस्ट इंडीज़ ने जीता था, इंग्लैंड को हराया था, ब्रैथवेट ने 4 छक्के मारे थे बेन बेन स्टोक्स ठीक है?
जी। राइट। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल याद है, बिल्कुल।
और 2019 का वर्ल्ड कप इंग्लैंड की मेज़बानी में हुआ था वनडे वर्ल्ड कप। अगर आपको याद होगा तो उस वक़्त कमेंट्री कर रहे थे जतिन सप्रू, शोएब अख्तर, कपिल देव। मैच खत्म हुआ था, भारत जीता था और जतिन सप्रू के मुँह से निकला था Mauka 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 और इस पर शोएब अख्तर लिटरली
ये 2016 की बात है, 19 की नहीं 2016 की बात है ये।
अ, 2016 की बात सॉरी 2016 की बात है फिर। हाँ।
इस पे क्या हुआ था सर <clears throat> तो चलिए अच्छा थोड़ा-सा हल्की कंट्रोवर्शियल चीज़ें भी होनी चाहिए, मज़ा आता है। थोड़ी इन्फॉर्मेशन भी क्योंकि जिनको नहीं पता क्योंकि सब यही सोचते रहते हैं और फिर अंधविश्वास में नहीं आ जाएँ।
हाँ, हाँ।
अच्छी बात है, पता होना चाहिए।
ये बात कहना गलत नहीं है कि हमने एड शूट किया था।
हुँ।
ठीक है? इंडिया जीती और उस वक़्त क्या ट्रेंड था जैसे इंडिया जीतती है अगला वाला आता है, अगला वाला आता है। जो आज तक हम लोग यही वेट करते हैं, सब लोग आज भी।
हाँ।
वो कुछ ना कुछ कभी-कभार कैंपेन दिखाना करने में थोड़ा फ़र्क आ जाता है अब।
हाँ, हाँ।
लेकिन वही रहता है कि इंडिया जैसे ही जीती मतलब नया मैच, नया अ, नया एड। हम लोगों ने शूट कर लिया था और सच में बहुत धमाकेदार शूट किया।
हुँ। हुँ, हुँ।
स्टेडियम वेडियम में ढोल, बाजे, बैंड वगैरह के साथ पूरा इधर ही पुणे के पास ही अपना क्रिकेट स्टेडियम है। उधर हमने शूट किया था प्रॉपर, रात भर हमने शूट किया था।
हाँ।
It was a nice ad which was coming on लेकिन वो प्ले नहीं किया गया क्योंकि वही जब ये एक स्पार्क हो गया था एंड अख्तर जबकि शोएब अख्तर साहब के साथ ऐसा है सर कि 2015 से जब से मैं स्टे अ, Sports अ, स्टार Sports के चैनल पे उनसे मिलता आता जाता हूँ अपने लुक में जब हम जाते हैं, शूट-वूट करते हैं, बहुत अच्छे से मिलते हैं हम लोग।
हुँ।
उस वक़्त मिलते थे, अब तो काफ़ी समय से मैं भी नहीं मिला। उस वक़्त जब हम मिलते थे, उधर ही रह होते थे वो भी अपने उसमें हेलो, हाय पंजाबी में बातें करते थे हम दोनों। It was like that and he has always taken it very sportingly कभी कोई कंप्लेंट नहीं, कभी कुछ नहीं और एक्चुअली एज़ एन एक्टर भी और एज़ अ सिटीज़न ऑफ हमारा देश, वैसे उस हक से भी मैं बोल सकता हूँ या उस चीज़ से भी कि यार कहीं गलत ना ले लिया जाए क्योंकि हमारा कभी वैसा था ही नहीं कि यू नो कि we have to poke someone, it was just for entertainment और यही प्लस पॉइंट और यही अच्छी असली एप्रिसिएशन थी कि भाई बाय द मैन हिमसेल्फ जैसे शोएब अख्तर साहब हैं, उनसे ही बड़ा एक अ, स्पोर्टिंगली आंसर या एप्रिसिएशन मिलता था कि भाई बड़े खुश होते थे।
hmm, hmm, hmm. हुँ, हुँ। सही बात। hmm, hmm. हुँ।
तो मज़ा आता था कि okay we are on the right lines you know क्योंकि he has lived this cricket वाली लाइफ पूरी, जीते हैं, उनको पता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो अगर ये उस तरीके से हम दिखाना चाह रहे हैं तो ये उनके ही कहीं न कहीं एक फैमिली की चीज़ हो जाती है काइंड ऑफ कह लो।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो 2016 में लेकिन जब वो थोड़ा-सा हो गए थे एंड लिटरली वो तो सबके सामने है, लाइव ही है, इसमें कुछ छुपा हुआ था नहीं। तो वो थोड़ा-सा उन्होंने वैसे नहीं लिया क्योंकि शायद कि उनका मतलब था कि पोक क्यों करना भई ऐसे, ठीक है, हार गई, हार गई।
हुँ, हुँ।
तो लेकिन उस वक़्त ये ज़रूर था कि जो हमने अगला एड बनाया था वो नहीं चलाया गया, वो रोक दिया गया था और वो भी जस्ट 2 सेकंड, चंद सेकंड मतलब बस सपोज़ करो कि एंटर दबाना है और लाइव हो जाएगा एड, वो एंटर रोक दिया गया। तो नहीं किया वो। ये हो गया था। इसीलिए उस वक़्त का कैंपेन बड़ा छोटा था 2016 का।
हुँ।
जैसे 3 से 4 एड्स का होना था तो वो आधे पे ही रह गया, 2 पे रह गया मतलब समझो कि 2 थे तो 2 नहीं हो पाए आगे के।
हुँ।
ये हो गया था। तो था, ठीक है।
अच्छा ये अ <coughs> अच्छा
बहुत लोगों के उस वक़्त कमेंट्स आए थे क्योंकि हम लोग ना जब स्टार्टिंग वाले 15 और 16 में करते थे, जब ऐसे जर्नी चलती-चलती, तो हम येस और नो दोनों के लिए शूट करते थे।
हुँ, हुँ।
वो भी अच्छा बहुत लोगों को नहीं पता, अब कुछ मेरे इंटरव्यूज़ या पहले बताया हुआ है तो पता है।
हुँ।
तो हम आइदर इंडिया विन्स और इंडिया लूज़ेज़ दोनों केस हम शूट करते थे।
हुँ।
वो भगवान की दया से अच्छा है कि हमको इंडिया लूज़ का कभी नहीं चलाना पड़ता, इंडिया विन्स का ही चलाया।
कर लेते थे, हाँ।
2021 में दुर्गा दुर्भाग्यवश पूर्व दुर्भाग्यपूर्व हो गया कि छोटा-सा एक चलो क्या करें, ठीक है।
हुँ।
पर ठीक है एज़ अ स्पोर्टिंगली थिंग दिखा दिया कि भाई डिजिटल पे वही है कि मैं हूँ, रॉकेट-वॉकेट चल रहे हैं, ठीक है, एक कैरेक्टर खुश हो गया टाइप। बट एनीवे लेकिन
हुँ।
अपना आपका ये कह सकते हैं हम कि अ, जब भी ये चीज़ चली है, येस और नो दोनों केस हम शूट करते थे।
हुँ।
लेकिन उसमें ऐसा था कि सर अ, आप पकड़ो अ, ये वाले इवन जो 2016 जो मैं कह रहा हूँ कि ऐड नहीं आए, बड़े इंटरेस्टिंग होते थे एंड मेरे पास कमेंट्स मेरे पास चैनल के पास हर जगह पे कमेंट्स आते थे कि यार हमको वो वाले भी देखने हैं।
हुँ। हुँ।
क्या दूसरा क्या शूट करते थे आप?
<laughs>
वो ऑब्वियसली ऐसे नहीं दिखाए जाएँगे ब वैसे भी चैनल की कॉल है, मेरे हाथ में कुछ पर्सनली नहीं है।
अच्छा।
लेकिन हाँ, क्यों दिखाएँ लेकिन हाँ, इंटरेस्टिंग वो भी होते थे।
हुँ, हुँ।
इंटरेस्टिंग वो भी होते थे।
बिल- बिल्कुल।
तो या
हुँ, अच्छा घर घर पर कैसा रिएक्शन था? मम्मी-पापा और बाकी अ, फैमिली क्या कह रही थी?
यार मैं देखो दिल्ली से हूँ, सीधी-सी बात, ठीक है? और मुंबई में रहते-रहते अब मुझे हो गए 11 साल। अब मुंबई में ये चीज़ ऐज़ एन एक्टर या ये वाली चीज़ एक बड़ी नॉर्मल सी चीज़ रहती है क्योंकि it's a part of their life, regular part of part of their regular lives actually.
हुँ। हाँ।
लेकिन अपने उधर जैसे आप अभी बैठे हो या आई रिमेंबर जब मैं कुछ स- इवेंट्स के लिए जाता था कहीं, मतलब नॉर्थ इंडिया सेक्टर में जब भी आप जाते हो ना तो इट्स अ थोड़ा-सा शोशा वर्ल्ड ज़्यादा हो जाता है।
एक्चुअली।
<laughs> थोड़ा हो जाता है एंड मेरे साथ भी पहली बार कुछ हो रहा था ऐसा बड़ा 2015 में।
<chuckles> हुँ।
2 साल हो गए थे और मैं कुछ-कुछ ही कर रहा था। 1920 लंदन, सनम अ, सनम रे नहीं, रागिनी एमएमएस 2 ये कैमियो रोल थे, कुछ एड्स थे मेरे 5-6 ज़्यादा कोई बड़ा काम किया नहीं था।
हुँ। हुँ, हुँ।
गुमराह मतलब एपिसोडिक शोज़ कुछ आते थे, वो करता था। तो ज़्यादा कुछ बड़े काम नहीं थे अपने।
हुँ।
लेकिन जब ये हुआ और करते, करते, करते पता चला कि भई we are moving something big कुछ तो बड़ा चल रहा है, हो रहा है। तो रिएक्शन ऑब्वियसली पर मैंने कभी उसपे नहीं लिया, मैं हमेशा वही कि चलो काम है, जस्ट कि आप एक काम कर रहे हो, एक मैं कर रहा हूँ क्योंकि मैं जॉब से छोड़ के आया हूँ, जॉब छोड़ के। तो आई न्यू कि क्या है, मुझे मेरा सर्वाइवल भी उतना ही प्यारा था, खर्चा निकालना है।
सही सही।
मतलब पहला ऐड जब हमने किया, मैं खुश इस बात से और ज़्यादा हो गया कि चलो 2 दिन का ऐड है, एट लीस्ट 2 दिन का पैसा आता है, तो मेरे को पता है कि अगले 2 महीने, डेढ़ महीने मेरे अब कवर्ड हो गए।
सही है।
और ऐड उतना भी पैसा उस वक़्त नहीं देते थे, आज भी जैसे कहें हम मतलब वो तो सब डिपेंड करता है। बट ऐसा भी कुछ इतना नहीं था कि ह्यूज फीस या बहुत बड़ा अमाउंट उस वक़्त मिल गया स्टार्टिंग में। तो नॉर्मल क्या था कि भई चलो महीने
वैसे पहली बार पहली बार जब किया था कितना मिला था आपको?
ये भी जानना है क्या? महीना का खर्चा निकल गया बस वो है, बेसिक चीज़ें। तो जैसे हम कहें कि जॉब जो छोड़ी थी मतलब हाँ, जैसे मेरा मंथली जो भी जॉब का एक नया स्टार्ट होता है पैकेज था, तो उसी के इन एंड अराउंड ही कुछ ना कुछ था।
हुँ।
लेकिन सबसे ज़्यादा दुखी भी हो जाते हैं उस चीज़ में क्योंकि ऐज़ एन एक्टर कह लो या कुछ कह लो, प्लस पॉइंट और नेगेटिव दोनों चीज़ें हैं सर। जैसे उस वक़्त मुझे याद है कोऑर्डिनेटर के थ्रू था ये।
हुँ, हुँ।
मतलब I was uh, called for the audition through a coordinator कि डायरेक्ट ऑडिशन नहीं बु- बुलाया था कि वो एक होता है ना कि जैसे एक एजेंसी को दे दिया और एजेंसी ने अपने उन्होंने कराया।
हुँ। ओके, हुँ।
तो ऑब्वियसली उनका भी फिर बीच में उसमें कमीशन निकल जाता है, कुछ होता है, तो वो भी बड़ा वो होता है।
तो एजेंसी वाले भी हुँ।
बट हाँ, इसी तरह से आपको स्टार्टिंग में काम भी मिलता है जब आपका एक नेटवर्क उतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता, आप नए-नए आए होते हो, तो एटलीस्ट आपको पता है कि एक जो अच्छे से अ, एजेंसी वाले या एज़ अ कोऑर्डिनेटर अच्छे वाले जो हैं कम से कम जो रेगुलर वर्क आपको पुश करते हैं, तो ठीक है, they are also earning with that only ना हमारे साथ ही।
hmm.
तो kind of as a part time manager ही हो गए आपके एक तरह से, ऐसे भी मैं कह सकता हूँ उसको।
hmm, hmm. हुँ, हुँ, हुँ।
लेकिन ठीक है, बट हाँ, ये था सर कि चलो महीना निकल जाए, तो इसलिए 2 दिन से मैं इसलिए खुश हुआ कि महीने से ऊपर चला जाएगा, शायद डेढ़ महीने तक मेरा खर्चा इज़ डन फॉर मी। तो ये सर्वाइवल होता है और ये शायद मैं नहीं, हर आर्टिस्ट जो हर एक्टर बनने आता है इधर यहाँ, फॉर दैट मैटर डायरेक्शन का हो गया, कुछ हो गया।
हुँ, हुँ, हुँ।
खासकर एक्टर इसलिए मैं कहता हूँ क्योंकि हम लोग फिर वो होते हैं जो लिटरली उस पे ही अ, बेस्ड रहते हैं।
हुँ, हुँ।
जब हम आते हैं और पर डे की तरह पैसा होता है और वो पर डे भी जैसे अगर हम टीवी सीरियल कर रहे हैं तो 3 महीने बाद पेमेंट होती है, मतलब 4th मंथ मिलता है, राइट?
हुँ, हुँ।
एड होता है तो एड का आता है कि चलो within a month you will get 20 दिन, 25 दिन वो आपस की बात पे जैसे भी रहे कि चलो सेम मंथ में आ जाता है। तो एटलीस्ट एड का ये कुछ सेम डे ज़्यादातर दे देते हैं। तो एटलीस्ट ये होता है कि मतलब क्विक मनी और साथ-साथ आ जाता है और थोड़ा कंपैरेटिवली अच्छा मिलता है बजट। सो ऐसी चीज़ें चलती हैं, तो मैं भी उन्हीं का पार्ट रहा हूँ और हूँ भी आज भी।
हुँ, हुँ।
तो बस ये था कि चलो 2 दिन का एड है इसलिए खुशी थी। फिर लेकिन जैसे-जैसे जर्नी बड़ी होती गई, सबसे पहले मैंने रियलाइज़ किया उस एड के अगले दिन ही, जब न्यूज़पेपर में ओएलएक्स वाले मीम और ये सब चीज़ें आने लग गई।
<chuckles> हुँ। हुँ।
सेकंड आई रियलाइज़्ड क्योंकि I was going to Delhi, Delhi, घर वालों के साथ पास जा रहा था और दिल्ली जा रहा था फ्लाइट में मतलब समझो सारे लोग जो थे सब सेल्फी, सेल्फी ये वगैरह।
हुँ।
तब आई रियलाइज़्ड कि हाँ, क्योंकि बॉम्बे में ऑब्वियसली खुशी होती है, जैसे निकले तो एक्नॉलेज कर दिया लोगों ने, ऐसे देख लिया, आपको पता चलता है कि अरे हाँ, चलो खुशी कि जानते हैं एक्टर इसी चीज़ के लिए मरता है भाई। कि पहचाने करें, तो ओके, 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 खुशी हुई खुशी हुई, एयरपोर्ट तक पहुँचे सब सही रहा।
हुँ, हुँ, हुँ।
फिर उसके बाद फ्लाइट में गए तो सीटों पे आके टूट गए, ये हो गया, बाहर जैसे दिल्ली निकला और सड़क पे मतलब इट वाज़ लाइक मज़ेदार सेल्फी, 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 मैं भी खुश हर जगह।
हुँ।
घर पहुँचा, घर वालों के साथ we were going to I remember Amritsar जा रहे थे हम उस वक़्त।
हुँ, हुँ, हुँ।
वाघा बॉर्डर गए और वाघा बॉर्डर में सर यकीन मानिए उस वक़्त सिर्फ़ 2 चीज़ें चल रही थी, एक विराट कोहली और दूसरा जैसे जब सेरेमनी शुरू हो रही होती है ना, तो हम शाम वाली में गए थे और उससे पहले वो म्यूज़िक चल रहा होता है अपना देशभक्ति के सॉन्ग्स चल रहे होते हैं, सब है।
हुँ। हुँ।
लोगों ने जो बचा बचा रखे थे और वर्ल्ड कप चल ही रहा था, तो इसलिए वैसी चीज़ें भी बज रही थी और लिटरली Mauka Mauka एक एंथम की तरह बज रहा था, जो आज भी हम स्टेडियम्स में देखते हैं मैच के वक़्त।
ठीक है।
वर्ल्ड कप के वक़्त भी देखा होगा, ये 2021 की जो बात करूँ उस वक़्त तो मतलब सर हेल था हेल, मतलब शोर सिर्फ़ एक ही था, Mauka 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 Mauka, जो सच में एक एंथम की तरह बजा था। तो ऐसे करते-करते चीज़ें बहुत बढ़िया रही हैं।
हुँ।
लेकिन जब उधर गए तो तब था कि चलो यार हाँ, कुछ शायद बन रहे हैं। मैंने कभी भी ये नहीं सोचा कि बन गए हैं, बन रहे हैं, ठीक है, इट्स गुड, अच्छा है। ना ज़्यादा मिलने में खुशी करो, ना खोने पे ज़्यादा गम करो, सीधी-सी बात है। लेकिन हाँ, एक एटलीस्ट वो एक सैटिस्फैक्शन नहीं कहूँगा बट एटलीस्ट एक वो होता है कि चलो हमने कुछ जो दिया ना, अच्छा डिलीवर हुआ और इसकी माँग वापस आ रही है, आ रही है, आ रही है, तो मतलब you are on the right, simple is.
हुँ।
सर इंस्टाग्राम देख रहा था मैं आपका, महादेव के भक्त हैं आप।
मैं सर हाँ, बिल्कुल मानते हैं सर। जय हो।
<laughs> एक्चुअली <laughs> और अ, ढेर सारे मैंने कमेंट्स भी देखे और कुछ मतलब सीमा पार की जब आपने बात की पाकिस्तानी व- उन वहाँ से भी मैंने ढेर सारे कमेंट्स देखे। और मीम्स भी ढेर सारे बनते हैं आपके। कैसा लगता है जब <laughs> पता चला पेट्रोल का दाम बढ़ रहा है, कहीं कुछ हो रहा है दुनिया में, वहाँ भी मौका लगा हुआ है।
<laughs> नहीं, बढ़िया है सर, देखो अच्छा तो मीम कहें अगर बनते हैं तो बड़े अच्छे उसमें लिए जाते हैं और मैं तो बड़ा खुश होता हूँ पर्सनली। देखो अच्छी बात है मीम्स बने, अच्छी-अच्छी जगह पे एक रेगुलर डे पे जब आपका एक जिफ यूज़ कर लिया, आपका एक्सप्रेशन यूज़ कर लिया, एक चीज़ यूज़ कर ली और उसको एक रेगुलर डे एक इंसान अपने चीज़ के साथ बना के दे रहा है, क्यों नहीं?
हुँ।
इसी तरह से दूसरे मीम्स आते हैं जो बड़े इन्फॉर्मेटिव टाइप होते हैं। जैसे जब अब अ, काफ़ी अवार्ड जीते हैं ये वाला कैंपेन Mauka Mauka फर्स्ट वाला और करते-करते फिर लेकिन आज तक वैसे ही चलता है, जब भी आता है सबसे ज़्यादा खुशी कब होती है जब वायरल होते-होते मेरे सामने कभी वो वाला एक कुछ मीम या कुछ ऐसा आता है कि जितने मर्ज़ी ऐड बना लो लेकिन हाँ, हमेशा ये वाला जो था हमेशा एक टॉप क्लास रहा।
हुँ, हुँ। हुँ।
वो एक बड़ी खुशी मिलती है। ट्रोल, उल्टा जब कुछ हो, ये हो, वो हो, ठीक है, चाहे नेगेटिव भी जा रहा हो लेकिन अपनी फ़ोटो जब आ जाए सामने दिखे अरे ये वाला का एक्सप्रेशन या ये कैरेक्टर्स गलत फिर खुशी, अरे ठीक है यार। <laughs> मतलब इट्स अ एक्चुअली पता नहीं I feel it good. <clears throat> I feel good कि भई एक रेगुलर डे की जो जर्नी है एक इंसान की उसमें भी अगर हमको यूज़ करके वो पोर्ट्रे हो रहा है, क्यों नहीं यार, क्या हो गया? इमोशन कैरेक्टर ने अच्छा शायद दिखाया है, तभी वो यूज़ हो रहा है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
मेमोरेबल चीज़ है। <coughs> इसी तरह जैसे इस बार भी अ, काफ़ी कमेंट्स हैं जिसमें लोगों ने कहा है कि अ, लव फ्रॉम पाकिस्तान।
सही।
एक एफएम एफएम है उधर अभी हाल ही में मैं बात कर रहा था कुछ दिन यही मैच से जस्ट 2 दिन पहले 8 तारीख, 7 तारीख की बात है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
और मुझे वही आया हुआ था इंस्टा पे अ, मैं देखता हूँ अगर मुझे दिख भी जाए तो दिखा भी देता हूँ। जैसे उधर के एफएम है चैनल, वो लोग अपना अप्रोच करते हैं या लोग अप्रोच करते हैं या कोई चीज़ वैसे कहते हैं, लेकिन उधर से ना सामने से हमेशा अच्छा ही आया।
हुँ, हुँ, हुँ।
You know we are your fan, love from Pakistan, with love from Pakistan.
हुँ, हुँ, हुँ।
और कुछ तो मतलब बहुत वैसा भी आता है कि you look good in green jersey. हम नहीं, हम ब्लू से खुश हैं, ग्रीन जर्सी तब तक ठीक है जब तक कुछ Entertainment और कमाई का स्रोत है तब तक और इस Entertainment के लिए ही लेकिन तब तक ठीक है।
<laughs> <laughs> हाँ।
तो बाकी इट्स गुड तो आते रहते हैं सर, तो हमेशा खुशी-खुशी में, मतलब ऐसा कभी नहीं हुआ कि अ, पता है क्या होता है?
हाँ।
जब हम ढूँढते हैं ना बहुत सारे कमेंट्स वगैरह कुछ-कुछ और इवन 7-8 तारीख को तो मैं स्क्रॉल कर रहा था जो पीछे हिडन रिक्वेस्ट या मैसेजेस होते हैं बहुत सारे जो आप नहीं देख पाते।
हुँ, हुँ।
मतलब दो हज़ार इक्कीस और 2-2 3-3 साल पुराने वाले हैं।
हुँ, हुँ।
तो उनमें से बहुत सारे देख 101 एफएम है उधर का।
उनका आया हुआ था, मोहतरमा का आया हुआ था।
हुँ,
तो she was there and she only wrote कि love from Pakistan and you look good in अपना ग्रीन जर्सी हो गया। मैंने बस thank you, thumbs up simple और ज़्यादा क्या कहना।
हुँ।
लेकिन अ, मज़ा आता है जब पता चलता है कि ठीक है, आपको बराबर दोनों बॉर्डर से मतलब ना इज़्ज़त, सम्मान, प्यार सब मिलता है तो बढ़िया लगता है।
प्यार में। प्लेयर्स का क्या रिएक्शन था? किसी से मिले आप रोहित शर्मा, विराट कोहली या कोई भी? एक
मैं हाँ, हाँ, बिल्कुल सर अ, उस वक़्त अपना जैसे मैचेज़ के वक़्त अपना इंटरव्यू वगैरह खूब सारे हुए। या इस बार इस बार थोड़ा रुक गया क्योंकि अ, मोदी साहब का उस वक़्त ही हमारा पीएम अपना स्वेयरिंग सेरेमनी चल रही थी, सेम डे था 9th को, तो इसलिए उतना ज़्यादा न्यूज़ चैनल्स और वो सब चीज़ें जैसे नहीं कवर हो पाई, क्योंकि सब अ, स्वेयरिंग सेरेमनी के लिए ज़्यादा चल रहा था।
हुँ, हुँ। हुँ। सेम डे, हाँ। हुँ।
<clears throat> लेकिन हाँ, हमेशा रहा है, स्टार्टिंग में भी जैसे कभी है कि भज्जी हो गए या शोएब अख्तर साहब तो चलो है ही और उनके अलावा अपने इंडियन में हम अगर बात करते हैं, हरभजन सिंह सर हो गए या सेलेब टीवी सेलेब को या फ़िल्म स्टार इन सबको छोड़ते हैं अभी साइड करके अगर हम सिर्फ़ क्रिकेटर्स की बात करते हैं।
हुँ। हुँ।
तो विराट कोहली जी अपना जैसे उनके साथ टेलीफ़ोनिकली एक बार हमारा इंट्रो अपना बातचीत हुई है 2016 के वक़्त हुई थी, स्टार्टिंग के वक़्त ये वो।
हुँ, हुँ।
सब खुश, सब बढ़िया, हँसी उसमें मज़े से लेते हैं। एक इंसिडेंट मुझे याद आता है जो मैं बताता हूँ आपको अ, धोनी, तो धोनी सर से जब हुआ था, आई रिमेंबर अ 2000 अभी की बात है ये, अभी 2021 से पहले की बात है, उन 20 की उन अ, प कोविड के बाद की बात है।
हुँ, हुँ। हुँ।
कोविड के बाद की बात 21 तो 21 वाला वर्ल्ड कप तब हुआ नहीं था।
हुँ, हुँ।
उस वर्ल्ड कप से पहले की बात बता रहा हूँ।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो एक सीमेंट का एड था।
हुँ, इंडिया सीमेंट।
वो कर रहे थे। सीमेंट का एड कर रहे थे और उसमें मैं भी था एज़ अ को-एक्टर और हम मिले उधर सेट पे, शूट पे और मैंने नॉर्मली हेलो हाय करा क्योंकि तब ये वाली लुक तो अपनी होती नहीं और मतलब इंटर अ, इंटरव्यूज़ या एक वीडियो कॉल या ऑडियो कॉल पे तो मतलब चलो हम बात करते ही हैं। जैसे आप हो, एंकर हो, मैं हूँ, कोई और साथ में जॉइन्ड है, कुछ है, तो थोड़े-थोड़े टाइम इंटरवल के लिए वैसे होता है। लेकिन वन ऑन वन कभी इतना ज़्यादा समय नहीं बिताया कि मतलब हेलो, हेलो वाला हिसाब हो, ऐसा तो कभी रहा नहीं।
हाँ।
तो जब उधर शूट पे गया तो मैंने मिला और सिंपल बताया हेलो सर, ये वो बात-वात जब चली, ही रिकॉग्नाइज्ड मी। ऐसा कुछ नहीं कि वो जो है वो ही रिकॉग्नाइज़ हाँ, हाँ। तो he is a very uh, obviously जैसे काम पर्सन है तो तब आई रियलाइज़ रियल लाइफ में भी ही इज़ नॉट दैट ज़बरदस्ती के एक्सप्रेसिव भी नहीं है। ओके ठीक है, हाँ, काम कंपोज़ इंसान है and he was okay nice.
hmm.
तो ऐसे-ऐसे करते बात हुई। उन्होंने बस एक चीज़ बोली, यार तुम लोगों का प्रेशर बहुत आता है। उधर फील्ड में ना बहुत ऐसे बोलते हैं।
<chuckles>
उस वक़्त से मेरे दिमाग में हमारा अपना आया प्रेशर, प्रेशर, प्रेशर तब जाके इस बार भी प्रेशर तो है जो एक लाया मैं टैगलाइन एक नया कुछ बनाया, तो उसमें प्रेशर तो है डाला लेकिन हाँ।
तो अगर धोनी कह रहे हैं प्रेशर है धोनी कह रहे हैं प्रेशर है, तो वाक़ई
कहते हैं प्रेशर हाँ, प्रेशर मतलब फील्ड में बहुत यार जब मौका-मौका चिल्लाते रहते हैं ना लोग, तो मेरे को बड़ी मुझे बड़ी खुशी हुई थी ऑब्वियसली और वो भी उस तरीके से ही बता रहे थे। कहते हैं जब पर लेकिन फील्ड में मतलब शोर क्योंकि होता है ना, तो जब वो सामने-सामने फिर यार एक लिविंग लेजेंड आपको ऐसे बता दे चीज़ तो खुशी की बात है। तो वो कह दिया था यार प्रेशर भी क्रिएट कर जाता है भाई, प्रेशर हो जाता है जब मौका, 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 मौका ऐसे सुनाई देता है बहुत। पर नाइस मज़ा आता है।
बिल्कुल, उम्मीद करेंगे कि हम लोग अ, जिस तरह से भारतीय टीम इस बार पाकिस्तान को एक बार फिर से हरा हराने में कामयाब
है सर, चांसेज़ हैं चांसेज़ हैं चांसेज़ हैं। इस बार होना चाहिए, बहुत लंबा समय हो गया। बहुत लंबा टाइम हो गया टी20 का आए हुए।
अब ट्रॉफी घर लाए।
हाँ, हाँ, बिल्कुल होना चाहिए यार।
मौका ट्रॉफी का है।
बिल्कुल सर, करना भी चाहिए, आना भी चाहिए। काफ़ी लंबी वेट हो गई ना।
हुँ, हुँ, हुँ।
लेते हैं, ताकि और कुछ नया फिर आए। <clears throat> हम भी कुछ और नया दें।
<laughs> बिल्कुल सही कहा आपने विशाल भाई और बहुत लंबा वक़्त दिया आपने।
<laughs>
अ, नवभारत टाइम्स ऑनलाइन की तरफ से आपको शुभकामनाएँ और उम्मीद करेंगे कि जैसा आपने कहा कि trophy home coming trophy, trophy घर आए और भारतीय टीम अ, जश्न मनाए, हम सभी जश्न मनाते हुए उसे देखें।
जी। नहीं sir, thank you, my pleasure. हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल सर, प्राउडली गर्व से हम करें ताकि और ज़्यादा अच्छे से हम लोग भी आगे बढ़ें। बढ़िया तरीके से करें।
बिल्कुल और चलते-चलते एक बार फिर से आपका मौका-मौका करते हैं।
बिल्कुल। तो
मूँछों के साथ।
अरे! हाँ, लगा ही नहीं ना अभी सर। कहाँ है? सेंटर हो गया क्या? हाँ, ये हो गया। मौका मौका भाई प्रेशर तो है। लेकिन हाँ, सब ऑडियंस को मैं भी कहूँगा <clears throat> कि thank you for watching me और शुक्रिया अ, चांस देने के लिए, एंटरटेन करते रहने के लिए, मुझे प्रेरणा देने के लिए कि मैं और एंटरटेन करता रहूँ और चीज़ें हम बनाते रहें कुछ-कुछ अच्छी-अच्छी। बाकी इंस्टा पे मौका विशाल एमएयूकेए विशाल नाम से है। प्लीज़ आप जाइए, देखिए, विज़िट करिए, जो इस बार की रील्स हमने बनाई, जो काफ़ी अच्छी गई। कुछ-कुछ छोटी-छोटी चीज़ें, हरकतें जो हम करते रहते हैं और करते रहेंगे। तो प्लीज़ उसको देखिए, फ़ॉलो कीजिए और शेयर कीजिए और बस प्यार बाँटते रहिए, हम भी बाँटते रहेंगे।
साथ में नवभारत टाइम्स ऑनलाइन को सब्सक्राइब करिए और देखते रहिए।
बिल्कुल सर, साथ-साथ।